Ballistic report के हिसाब से कुएं में जो कट्टे मिले हैं उन कट्टों में वो कट्टा नहीं था जिससे शोभा का मर्डर हुआ।
हाँ सर, और रिपोर्ट से ये बात भी क्लियर हो चुकी है कि कुएं से मिली कट्टों की खेप और उस साइकिल वाले के पास से मिली खेप दोनों एक ही गन फैक्ट्री में बने।
शुक्ला हो ना हो, इस इलाके में देसी कट्टे का कारखाना जरूर चल रहा है। यह भी हो सकता है कि एक से ज्यादा कारखाने चल रहे हैं। It's a dangerous situation. एक काम करो अपने खबरियों को अलर्ट करो।
सर, Okay sir.
उस दिन जो कट्टा मिला था ना, वो वाला बात किसी को बोलना नहीं, समझे?
हाँ ठीक है बड़े पापा, नहीं बोलेंगे।
ठीक है, हम चलते हैं।
कहाँ है, कहाँ है दसों कट्टा? अरे तुम्हारे बाप का माल है। अरे पूरे डेढ़ लाख का माल गायब किए हो। तीन दिन देते हैं तुम्हें, माल का रिकवरी नहीं हुआ ना, हमरे आगे लाके नहीं धरा ना, खोपड़िया में गोली दाग देंगे। देते हैं तीन दिन, तीन दिन का मोहलत। हाँ।
कट्टों का अवैध व्यापारी कट्टों के लापता होने पर बौखलाया हुआ था। किसी को इस नुकसान के लिए धमका रहा था। कौन था ये और किसको धमका रहा था? अपनी पारिवारिक जिंदगी से त्रस्त होकर पिंकी ने आत्महत्या करने की कोशिश की। कुछ देर के लिए परिवार सन्नाटे में आ गया, पर फिर शोभा की हत्या के रहस्य ने एक नया रंग पकड़ा जब अब तक इस हत्या से पल्ला झाड़ने वाला प्रकाश कुछ बेचैन सा किसी को ढूंढने निकल पड़ा।
ए, कहाँ रे बबलू देखा है का?
अरे वो जो हमारे बड़े पापा हैं ना, मिले थे हमको एक दिन।
हाँ।
अरे झाड़ी में हमको कट्टा मिला, देख डाले।
क्या बात कर रहे हो, फिर क्या हुआ?
अरे फिर होना गा था, बोले लाओ दिखाओ यहाँ, हमने दे दिया, फेंक दिया तालाब में। अरे आज जो ये पाँच सौ रुपये मिला है ना, इसीलिए तो मिला है।
अच्छा चलो, हम भी तुम्हें एक तो सीक्रेट बताते।
हाँ तो बता ना।
अरे क्या हुआ, एक दिन हमको भी एक तो कट्टा मिल गया वो झाड़ियों में, पर तुम्हारा पापा है ना, देख लिया हमका और छीन लिया हमसे और चिल्ला के कहने लगे भाग साला, और ऐसे कह के निकल गए कि तालाब में फेंकेंगे।
तो फेंक दिया।
बुड़बक समझते हो का हमका? अरे हमें भगा के कट्टा दबा के निकल लिए। और हमें तो लगता है कि तुम्हारे घर ये जो मर्डर वर्डर हुआ है ना, ये तुम्हारे बाबूजी की करामात है। और अगर ये बात हम वो पुलिस बा को बताए ना, तो हमें पाँच सौ की जगह पाँच हजार मिले।
चल चल, दस रुपए तो है नहीं जेब में और बात कर रहा है, चल डाल ये ले।
अरे कहाँ रे बबलू देखा है का?
हाँ, वो टीला पे तुम्हारे बेटे के साथ ताश खेल रहा है।
Shukla, body को पोस्टमार्टम के लिए भेजो।
sir ठीक है सर।
किसी ने यहां से किसी को आते जाते देखा? किसी ने नहीं देखा?
सर सर ये रही बबलू पे चलने वाले कट्टे की बैलिस्टिक रिपोर्ट।
बैलिस्टिक रिपोर्ट से यह तो साबित हो गया कि बबलू की हत्या और शोभा की हत्या एक ही हथियार से हुई।
हाँ सर, और वो हथियार अभी तक गायब है।
यहां दो प्रॉब्लम है। पहली प्रॉब्लम ये कि शोभा का हत्यारा और हथियार दोनों गायब है, और दूसरी, इस इलाके में फैलता हुआ देसी कट्टों का कारोबार। न जाने ये अवैध हथियार किस किस के हाथ लग चुके हैं।
अबे डॉक्टर को ले अरे साले मर अरे कट्टा, अरे देसी कट्टा भाग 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 भाग।
क्या? कहां? Harding road. कौन थे वो लोग?
सर वो प्रोटेक्शन मनी मांग रहे थे मेरे से।
प्रोटेक्शन मनी मांग रहे थे और आपने पुलिस को इन्फॉर्म करना जरूरी नहीं समझा। हथियार कहां है?
कौन सा हथियार सर?
किडनैपर पे आपने फायर किया था ना?
वो तो पता नहीं सर किधर।
हथियार लाएंगे या फिर आर्म एक्ट का केस दर्ज करूं आप पर? वाह डॉक्टर साहब, आप जैसे लोग कानून को हाथ में लेंगे तो कैसे चलेगा? जेल होगी आपको। किससे खरीदा?
सर कोई राय था, सिंगेसरी राय, लेकिन डिलीवरी देने कोई और आया था सर।
कौन सी तारीख को?
सर कोई महीना भर पहले की बात है।
कोई फोन नंबर या एड्रेस है आपके पास?
हाँ हाँ सर है सर।
आप जिस नंबर पर कॉल करने की कोशिश कर रहे हैं वो फिलहाल बंद है।
नंबर तो बंद है। आपके क्लिनिक की सी सी टी वी कैमरा की फुटेज चाहिए मुझे पिछले दो महीने की।
मिल जाएगी सर।
बिठाओ इन्हें गाड़ी में, केस बनेगा इन पर।
चलिए
वकील साहब को फोन करो।
चलिए चलिए। सर ये तो कोई औरत है, लेकिन इस फुटेज में इसका चेहरा नहीं दिख रहा है।
दूसरी सीडी लगाओ। पिंकी गन रनर ये है? इसका मतलब ये अपने घर में हथियारों का पूरा जखीरा लेकर बैठी हुई थी, तो कट्टा घर में ही मौजूद था। अब उस कट्टे का इस्तेमाल किसने किया है वो भी बहुत जल्द पता चल जाएगा।
हाँ सर, और इस गन रनिंग का सरगना कौन है वो भी इसके जरिए हम जान लेंगे।
ए देख रे, मम्मी आई का?
प्रकाश, पिंकी कहाँ है?
कहाँ है पिंकी? उ, उसको ही फोन लगा रहे हैं।
अरे प्रकाश भैया वो झाड़ी में। भैया वो वो
हटो पीछे, सब हटो।
Mummy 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 बाबा मम्मी।
ताला बंद है सर।
शुक्ला ये सारा रैकेट इस मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन की आड़ में चल रहा था।
सर
इस दुकान का बैकग्राउंड चेक करो।
Okay sir. चलो।
शोभा और बबलू, इन दोनों के शरीर पर जो इंजरीज के निशान हैं, इनसे साफ पता चलता है कि ये मर्डर किसी नौसिखिए ने किया है। लेकिन पिंकी, इसके माथे के बीचों बीच गोली मारी गई है, पॉइंट ब्लैंक। ये काम किसी नौसिखिए का नहीं है, किसी प्रोफेशनल का है।
सर फिर तो ये भी हो सकता है कि ये काम कट्टा के व्यापारियों ने किया हो।
हो सकता है। मार्केटिंग की आड़ में पिंकी देसी कट्टे सप्लाई कर रही थी। कुएं से हमें नौ कट्टे मिले, और एक कट्टा वो जो गायब है। ये सारे कट्टे पिंकी के हिस्से के। जाहिर सी बात है कि इसकी भरपाई भी पिंकी को ही करनी थी। आज नहीं तो कल पिंकी हमारे गिरफ्त में आ ही जाती और पिंकी के जरिए वो कट्टा व्यापारी।
और इससे पहले कि पुलिस पिंकी के जरिए उन तक पहुंचे, उन्होंने पिंकी को रास्ते से हटा दिया।
शुक्ला संभावना है कि राजेश और प्रकाश के परिवार में कोई ना कोई तो ऐसा जरूर होगा जिसे ये खबर होगी कि पिंकी देसी कट्टों का व्यापार चला रही थी, क्योंकि प्रकाश की माली हालत से साफ साफ दिखाई देता है कि पिंकी बहुत अरसे से ये काम कर रही थी।
सर, excuse me sir. Hello, हाँ बोलो। ठीक
क्या हुआ?
सर, अपनी खबरी का फोन था, कह रहा था कि जिस दिन बबलू का मर्डर हुआ उसी दिन सुबह प्रकाश बबलू को बस्ती में खोज रहा था।
हमारा परिवार में किसी का नजर लग गया साहब, देखते ही देखते रंग से बंद हो गया साहब।
जिन लोगों के लिए तुम्हारी बीवी काम करती थी उनका फोन नंबर या एड्रेस है तुम्हारे पास?
नहीं साहब, हमको कुछ नहीं पता साहब। हमको तो साहब इतना पता था साबुन तेल बेचती। ये जो कट्टा अट्टा का खेल है इसके बारे में हमको कोनो जानकारी नहीं, हमको कुछ नहीं पता साहब। हाँ, इधर कुछ रोज से कोई उसको फोन में बहुत धमका रहा था, बेचारी बहुत डरी हुई थी।
और ये बात तुम हमें आज बता रहे हो? तुम्हारी प्रॉब्लम यह है कि तुम सब बातें खुलकर सही वक्त पर नहीं बताते।
अब अब हम क्या छिपाए साहब?
कहां छुपा है? जिस रोज बबलू मरा उस रोज तुम बबलू को क्यों ढूंढ रहे थे?
साहब वो वो
बोल।
वो
ये ऐसे नहीं बोलेगा, लेकर चलो इसे थाने। पांच दस दिन थाने के अंदर आएगा ना तो इसकी झूठ बोलने की बीमारी खत्म हो जाएगी।
नहीं नहीं नहीं
अरे साहब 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 बता रहे बता रहे बता रहे साहब साहब वो वो बबलू को एक रोज एक कट्टा मिला था,
नहीं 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 नहीं।
कट्टा? कौन सी तारीख को? वो कट्टा कहां है?
हम तालाब में फेंक दी।
सर, पानी में कोई कट्टा नहीं मिला सर।
साहब, हम यहीं फेंके थे कट्टा, कसम से।
शुक्ला,
सर,
या तो कट्टा यही है या फिर उस कट्टे को किसी ने यहां से निकाल लिया है, क्योंकि प्रकाश ने बबलू को शोभा की हत्या के एक रोज बाद कट्टा निकालते देखा था। हो सकता है कि हत्यारे ने उससे हत्या की और झाड़ियों में छुपा दिया।
सर हो सकता है कि यह हत्या बबलू ने ही किया हो।
नहीं, क्योंकि बबलू का इस परिवार से कोई लेन देन नहीं है।
लेन देन है सर, क्योंकि वो सिट्टू के साथ पत्ते खेलता था।
साहब एक को बात बतानी थी हमको। सर एक कट्टा हम भी देखे थे, सिट्टू झाड़ी में छुपा रहा था।
सिट्टू कहाँ है?
साहब अभी तो घर में ही था।
घर पर। सिट्टू भाग चुका है शुक्ला। सिट्टू की तस्वीर सारे पुलिस स्टेशन और चेक नाकाओं पर फौरन सर्कुलेट करवाओ। शुक्ला, मुझे लगता है कि सिट्टू को अपने मां के धंधे के बारे में पता चल गया था। उसने कट्टों की खेप अपने घर में देख ली थी। पैसे कमाने के चक्कर में उसने एक कट्टा उस खेप में से निकाल लिया।
लेकिन सर यह हत्याएं?
शुक्ला, हो सकता है ये हत्याएं सिट्टू ने ही की।
सर एक कट्टा राजेश ने देखा था और एक प्रकाश ने।
शुक्ला, लेकिन वो कट्टा एक ही था जिसे तालाब में फेंक दिया गया और फिर निकाल लिया गया।
सर
इस सबके पीछे एक ही आदमी का हाथ है। आदमी नहीं, एक बच्चे का हाथ है।
सिट्टू अब तक इस अपराध की सबसे गैर जरूरी कड़ी, बिखरते हुए परिवार का सबसे मासूम विक्टिम, एक तरह से कहा जाए तो बड़ों की कारगुजारी का सबसे बड़ा भुक्तभोगी। माँ बाप की लापरवाही की वजह से बहुत से गलत आदतों का शिकार हो गया था सिट्टू। कई तरह के गलत लोगों की संगत में पड़ गया था वो, और इस वक्त सिट्टू लापता था। पुलिस सबूत के हर सिरे को तलाश चुकी थी, लेकिन सिट्टू तक जाता यह नया सिरा मानो सच का आगाज कर रहा था। पुलिस का सिट्टू तक पहुंचना बेहद जरूरी था, क्योंकि सिर्फ हत्या ही नहीं बल्कि हथियारों के जखीरे का सच भी कहीं ना कहीं सिट्टू से जुड़ रहा था। पर आखिर सिट्टू था कहां?
कौन है?
सिट्टू, पिंकी सिंह का बेटा।
भीतर।
बैठ। कहाँ आया रे इधर? किसने दिया एड्रेस?
एक रोज मम्मी यहाँ आई थी, हम भी पीछे पीछे आए थे उनके फॉलो करके।
कहाँ आया था यहाँ?
हमरा कोई नहीं है, सब खत्म हो गए, मम्मी मर गई, पापा जेल में है, पुलिस घर में ताला लगा दिए।
तो
हमको रख लीजिए भैया, जो मम्मी से करवाते थे हम भी कर देंगे।
क्या करवाते थे?
हमको सब मालूम है भैया, कट्टे की मार्केटिंग हम भी कर सकते हैं, मर्डर वर्डर सब कर सकते हैं, बल्कि किए हैं, दो दो मर्डर करके आए हैं। भैया हमको रख लीजिए।
जब तम है। अरे ये क्या बना दिए, बच्चों का खिलौना है का?
भैया प्रणाम। ये सिट्टू है भैया, पिंकी सिंह का लौंडा, बहुत होशियार लौंडा है भैया। काम सीखना चाहता है, काम करेगा अपने लिए।
हाँ जरूर जरूर, दिखने से भी होशियार दिखता है। कहाँ तक पढ़े हो?
वो वो नौ नौ क्लास तक।
ए शाहरुख इधर आ, बिटुआ को बैठा, कुछ ठंडा वंडा पिला। आते हैं। दिलीप।
बोलिए। बड़ा काम का लौंडा है भैया जी।
साला नागिन को मारे सपोला ले आया तू।
पर, पर, पर भैया जी
एक दो बीता का लौंडा यहां तक पहुंच गया, पुलिस को आने में कितना समय लगेगा?
बहुत बड़ा लौंडा है।
अरे मुंह तोड़ देंगे तुम्हारा, एक शब्द और बोले तो। उसकी मां दस कट्टा गायब कर दी, बोली गुम गया। अरे पागल समझी थी का?
पिंकी का हिसाब तो हो गया ना भैया जी, ये तो उसका लौंडा है भैया जी।
भेजा में गोबर भरे हो का? जिस दिन उस लौंडे को पता चलेगा कि उसकी मां को हम मारे हैं, उस दिन चल हम बताते हैं।
हिलना मत, लेकर चलो इसे।
चल चल।
चल।
चलो।
ए, ए चचुआ, अरे कहाँ चला गया था रे तू?
पापा।
हाँ? साहब कहाँ मिला ही आपको?
ये हमें मिल तो बहुत पहले गया था।
सर ये देखिए, इसके बैग से ये कट्टा मिला है।
तो तुझे पता था कि तेरी मां कट्टों का व्यापार करती थी।
जी सर।
देख, तेरे पास अब एक ही रास्ता है, हमारी मदद कर। वो जो मार्केटिंग वाले लोग हैं जिन्होंने तेरी मां को मरवाया, उन्हें पकड़वाने में पुलिस की मदद कर।
जी सर।
उतरो।
सित्तू, जितना कहा गया याद है ना?
कौन है?
सिट्टू, पिंकी सिंह का बेटा।
रुक जा, हिलना मत, लेकर चलो इसे, चल। सारे फसाद की जड़ ये तेरा बाप है। बता अपने बाप को क्यों मारा शोभा और बबलू को?
शोभा बड़ी मम्मी को हम मारे। पापा, आपकी और मम्मी की रोज रोज की लड़ाई देखकर हमें बहुत दुख होता था, बहुत बुरा लगता था, इसलिए हम आपका पीछा किए और आपको शोभा बड़ी मम्मी के साथ मिलते हुए देख लिए।
बहुत बार पीछा किया, बहुत बार मिलते हुए देखे, अच्छा नहीं लगा। मम्मी को शक था कि आप किसी से मिलते थे, लेकिन मम्मी को ये नहीं मालूम था कि आप शोभा बड़ी मम्मी से ही मिलते थे। ना हमने उसको बताया। मम्मी क्या करती थी जानते थे हम। हमने तो बड़ी मम्मी को मारने का प्लान तो पहले ही बना लिया था। एक रोज हम मम्मी के थैले से सारा कट्टा निकाल लिए। उसमें दस कट्टे थे, जिसमें से नौ कट्टे हम कुएं में छुपा दिए और तालाब में फेंक दिए। बड़े पापा के जाने के बाद हम तालाब में घुसकर वो कट्टे निकाल लिए और उसी रात पापा शोभा बड़ी मम्मी से मिले थे। पापा के निकल जाने के बाद हम शोभा बड़ी मम्मी को गली में घेरकर उन्हें गोली मार दी, उस कट्टे को पेड़ के खो में छुपा दिए और दौड़कर अड्डे में चले गए अपने दोस्त लोग के साथ पत्ते खेलने के लिए, और किसी को शक भी नहीं हुआ। अगर हमें पहले मालूम होता कि मेरे इस गलती की वजह से आज हमारे बीच मेरी मम्मी नहीं रहेंगी तो कभी नहीं करता सर, मैं कभी नहीं करता ऐसा। वो लोग मेरी मम्मी को गोली मार देंगे, मुझे नहीं पता था सर। मम्मी का थैला चुराने से अगर मम्मी की जान को खतरा था, अगर मुझे पता होता सर तो कभी नहीं करता।
ये बता कि बबलू को क्यों मारा?
बकवास कर रहा था साला, पापा को फंसाने की बात कर रहा था।
हमें तो लगता है कि तुम्हारे घर ये जो मर्डर वर्डर हुआ है ना, तुम्हारे बाबूजी की करामात है। और अगर ये बात हम वो पुलिस बा को बताए ना तो हमें पाँच सौ की जगह पाँच हजार मिले।
मम्मी मर गई, पापा चले जाएंगे तो अब की बार हम भी मर जाएंगे। मम्मी से कम प्यार नहीं करते थे पापा को।
शोभा और बबलू को तूने उसी कट्टे से मारा ना, जिस कट्टे को तेरे बाप ने बबलू से छीनकर तालाब में फेंक दिया?
जी सर। बाद में तालाब से कट्टा वापस ले आए।
सिट्टू ने अपराध किया है, संगीन अपराध, लेकिन सिट्टू ने एक अच्छा काम भी किया है। पटना क्षेत्र के कट्टा व्यापारियों को पकड़वाकर पुलिस की मदद की है और ये बात हम कोर्ट के सामने रखेंगे और कोर्ट से सिट्टू के लिए रियायत मांगेंगे।
आज दुनिया में सभी बेतहाशा भाग रहे हैं, मानो एक होड़ सी लगी है। सफलता और भौतिकवाद की इस होड़ में इंसान एक दूसरे को कुचल कर आगे निकल रहा है, पर अफसोस इस दौड़ में उसके पैरों तले सिर्फ अपरिचित और अनजान ही नहीं बल्कि उसके अपने भी आ रहे हैं। आज बच्चा क्या करता है, कहां जाता है, किससे मिलता है, अपनी अपनी जिंदगियों में व्यस्त माँ बाप को शायद कई बार इसकी कोई सुध नहीं है। नतीजा, समाज में सिट्टू जैसी मानसिकता बढ़ती जा रही है। सिट्टू नाबालिग था, अपने अपराध के परिणामों से नावाकिफ था, इसलिए कानून ने उसे सजा ना देकर बाल सुधार केंद्र में भेज दिया। सिट्टू के अपराध में कहीं ना कहीं उसके माँ बाप भी भागीदार थे। पिंकी गैर कानूनी तरीके से पैसा कमाने की होड़ में थी और प्रकाश अपने अवैध संबंध में व्यस्त था। जिंदगी में पैसा जरूरी है, सफलता जरूरी है, लेकिन हर चीज की एक कीमत है। इसलिए ध्यान रहे कि कहीं इसकी कीमत अपनों की, अपने बाल बच्चों की खैरियत से ना अदा करनी पड़ जाए। इसलिए सब्र करें, सतर्क रहें और सिर्फ जानकारी का ही नहीं बल्कि विवेक का भी इस्तेमाल करें। इसी विचार के साथ मैं अनूप सोनी अब आपसे विदा लेता हूं। फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में और खुलासा करेंगे एक और जुर्म का। तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल डायल एक शून्य शून्य। सबक एक को, सीख हम सबको। जय हिंद।
ऐसे और भी मज़ेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।